एक बार क्रेस्ट फॉल के छोटे से शहर में एमिली नाम की एक जवान लड़की रहती थी। वह हमेशा अलौक एक से मोहित हो गई थी और रहस्यमय प्राणियों के प्रति गहरा प्रेम रखती थी। उसे क्या पता था कि उसकी जिंदगी एक रोमान्चक मोड लेने वाली है। एमिली ने दो उल्लेखनिय प्राणियों का ध्यान आकरशित किया था। विक्टर नाम का एक पिशाच और लुकास नामक मानव भीडिया संकर। विक्टर मोहक आकरशन वाला एक प्राचीन पिशाच था। जबकि लुकास के पास अपने लाइकन्थ्रॉपिक स्वभाव के परिणाम स्वरूप एक गूढ आकरशन था। एमिली ने खुद को अमर विक्टर और जंगली और अदम्य लुकास के लिए अपनी भावनाओं के बीच फटा हुआ पाया। भाग्य के अनुसार, शहर के पुराने कबरिस्तान में विक्टर की एक चांदनी रात के साथ एमिली का रास्ता पार हो गया। उसकी एथर सुन्दरता और गूढ उपस्थिती ने उसे पतंगे की तरह लौकी और खीचा। एमिली की निडर भावना और अलौकिक के लिए प्यार से प्रभावित विक्टर ने खुद को उसकी मासूमियत और शुद्ध दिल से मोहित पाया। इस बीच लुकास जो एमिली को दूर से देख रहा था, वह उसके प्रती महसूस किये गए खिंचाव का विरोध नहीं कर सका। एक शाम, जब चांद बहुत चमक रहा था, वह अपने वास्तविक स्वरूप को प्रकट करते हुए सावधानी से एमिली के पास पहुँचा। अपनी प्रारंभिक भयावह उपस्थिती के बावजूद, लुकास के पास एक कोमल आत्मा थी। और एमिली ने जल्द ही पता लगा लिया कि उसके भीडिये के बाहरी भाग के नीचे एक दयालू और दयालू प्राणी है। जैसा कि एमिली ने विक्टर और लुकास के साथ अधिक समय बिताया, उसने खुद को उनके विपरीत स्वभावों के बीच भटा हुआ पाया। विक्टर ने अमरता और ग्यान के अपने आकर्शन के साथ उसे रहस्य और रोमान्स की दुनिया की पेशकश की। दूसरी ओर, लुकास ने अपने अदम्य स्वभाव और वफादारी के साथ उसे कच्ची, प्राकृतिक दुनिया के साथ संबंध बनाने की पेशकश की। एक प्रेम त्रिकोर्ण में फंसने के बाद, एमिली ने खुद को उन दो प्राणियों के बीच फटा हुआ पाया, जिन्होंने उसके दिल पर कबजा कर लिया था। हर रात, वह चांदनी जंगल में जाती, चांद से बात करती और जवाब खोचती। लेकिन जितना अधिक वह अपनी भावनाओं में डूबी, विक्टर और लुकास दोनों के लिए उसका स्नेह उतना ही गहरा होता गया। अंत में एमिली को एहसास हुआ कि वह उनके बीच चयन नहीं कर सकती थी। उसने अपनी सची भावनाओं और आशंकाओं को प्रकट करते हुए विक्टर और लुकास का सामना करने का फैसला किया। आश्चर यजनक रूप से दो अलोक एक प्राणी उन्हें प्रतितवंधवी बनने के बजाए एमिली के लिए अपने प्यार में एक सामान या आधार पाया। वे समझ गए थे कि वे दोनों उसके जीवन में कुछ अनोखा लेकर आये थे और यह कि उसके लिए उनका प्यार उन्हें एक साथ बांधने के लिए काफी था। और इसलिए एमिली ने विक्टर और लुकास के साथ एक अनोखे और असाधारन रिष्टे की शुरुआत की। उन तीनों ने अपनी अलग दुनिया बनाई जहां उन्होंने अपने मद्भेदों को गले लगाया और अपने साजह प्यार का जश्न मनाया। साथ में उन्होंने स्वीकृती, वफादारी और अपरमपरागत प्रेम की शक्ती का सही अर्थ खोजा। जैसे जैसे साल बीटते गए एमिली, विक्टर और लुकास कृस्ट फॉल में केमबदंतियां बन गई। उनकी कहानी पीडियों से चली आ रही थी, लोगों को याद दिलाती थी कि प्यार की कोई सीमा नहीं होती है और कभी-कभी असाधारन को गले लगाना ही सच्ची खुशी पाने की कुंजी है। और इसलिए उनकी प्रेम कहानी शहरवासियों की दिलों में बनी रही, जो इस बात की याद दिलाती है कि प्यार अलग-अलग दुनिया की बीच की खाए को पाट सकता है और सबसे असंभावित आत्माओं को भी एकजुट कर सकता है।